Welcome back students. Hello, आज हम आपको आपके टर्म टू में आने वाले ऋतुराज की कविता कन्यादान के बारे में आज हम देखेंगे। तो कन्यादान आपके क्षितिज पाठ्य पुस्तक के पद्य खंड के पाठ आठ का नाम है कन्यादान, और इस पाठ आठ के कन्यादान नामक पाठ को किन्होंने लिखा है? ऋतुराज जी ने लिखा है। ठीक है, तो कवि का क्या नाम है? ऋतुराज, और पाठ का क्या नाम है? कन्यादान। पहले हम कन्यादान के बारे में बताते हैं आपको। कन्यादान क्या होता है? कन्यादान बेटा एक प्रकार की रस्म निभाई जाती है शादी में। शादी में जब एक लड़की और एक लड़के की शादी होती है, उसी में यानी शादी में जब एक बाप, एक माँ बाप अपनी बेटी को जिससे शादी होती, जिस लड़के से, उसको सौंपते हैं अपनी बेटी को, तो उसी को कहते हैं कन्यादान। थोड़ी देर की ये रस्म होती है शादी के समय की। इसी कन्यादान से रिलेटेड यानी कन्या को देना ही कन्यादान कहा गया है। तो उसी कन्यादान से रिलेटेड बड़ी ही मार्मिक भावुक यह कविता है। इस कविता में ऋतुराज जी ने बहुत सारे एक लड़की की और उसकी माँ की हृदय छू लेने वाली कहानी को, कविता को टच किया है। देखते हैं कैसा है, कितना है, लेकिन उससे पहले हम ऋतुराज जी को जान लेते हैं, इनके बारे में ये क्या है, कौन है। ठीक है बेटा, तो चलिए। ऋतुराज का जन्म सन 1940 में भरतपुर में हुआ था। 1940, भरतपुर कहाँ है? राजस्थान में। तो राजस्थान के भरतपुर में 1940 में इनका जन्म हुआ था। राजस्थान विश्वविद्यालय से जयपुर से इन्होंने अंग्रेजी में एमए किया, यानी अंग्रेजी में, इंग्लिश में, में इन्होंने किया था। 40 वर्षों तक अंग्रेजी साहित्य के अध्यापन के बाद, यानी पढ़ाने के बाद अंग्रेजी, अब सेवानिवृत्त होकर वे जयपुर में रहते हैं, यानी रिटायर होकर। उनके अब तक आठ कविता संग्रह प्रकाशित हो चुके हैं। कितने? आठ कविता संग्रह, यानी कविताओं का संग्रह, जिनमें एक मरण धर्मा और अन्य, फूल पर पानी, सूरत निरत और लीला मुखारबिंद प्रमुख है। उन्हें सोमदत्त, परिमल सम्मान, मीरास पुरस्कार, पहल सम्मान तथा बिहारी पुरस्कार मिल चुके हैं। मतलब इन्होंने पुरस्कार भी पाए हैं काफ़ी।
मुख्य धारा से अलग समाज के हाशिए के लोगों की चिंताओं चिंताओं को, यानी मुख्य धारा से अलग समाज के हाशिए के लोगों की कुछ चिंताएँ थी, यानी ऐसे लोग जो मुख्य समाज से अलग होते हैं उनकी कुछ चिंताओं को ऋतुराज जी ने अपने लेखन में लिखा है, उसका विषय बनाया। उनकी कविताओं में दैनिक जीवन के अनुभव का यथार्थ है, यथार्थ दैनिक जीवन में क्या क्या होता है, सच्चाई, और वे अपनी आसपास रोजमर्रा में घटित होने वाले सामाजिक शोषण और विडंबनाओं पर निगाह डालते हैं। यही कारण है कि उनकी भाषा अपने परिवेश और लोक जीवन से जुड़ी हुई। अपनी परिवेश मतलब अपनी जो परिवार में चलता है परिवेश जिसमें हम लोग रहते हैं, अपने जीवन के आसपास, अपने परिवार के चारों तरफ, और लोक से लोक जीवन से संबंधित जुड़ी जो बातें ये इनमें मिलती हैं, ठीक है, तो ऋतुराज जी में। अब इस कन्यादान में देखिए, इस कन्यादान में क्या है। कन्यादान कविता में माँ बेटी को स्त्री के परंपरागत आदर्श रूप से हटकर सीख दे रही, मतलब माँ अपनी बेटी को विदाई के पहले, विदाई के पहले एक सीख दे रही है उसको। विदाई कब होती है? जब बेटी ससुराल जाती है, मायके से विदा होके, तो क्या उसको शिक्षा दे रही है, देखते हैं। और वो आदर्श से हट के देखिए क्या कवि का मानना है कि समाज व्यवस्था द्वारा स्त्रियों के लिए आचरण संबंधी जो प्रतिमान गढ़ लिए जाते हैं, यानी स्त्री के लिए जो आचरण दिखाए जाते हैं वे आदर्श के पुलम मुलम्मे में बंधे होते हैं, मतलब आदर्श में बंधे होते हैं, आदर्श के रस्सी में आदर्श में बंधे होते हैं। कोमलता के गौरव में कमजोरी का उपहास छिपा रहता है, यानी कोमलता, स्त्री कोमल रूपी, जो स्त्री का कोमल रूपी गौरव में कमजोरी को उपहास, मतलब उपहास यानी उसका मजा लेना, उपहास छिपा रहता है, ठीक है। लड़की जैसा न दिखाई देने में इसी आदर्शीकरण का प्रतिकार है। बेटी माँ के सबसे निकट और उसके सुख दुख के साथी होती है, इसी कारण उसे अंतिम पूंजी कहा गया है। कविता में कोरी भावुकता नहीं बल्कि माँ के संचित अनुभवों की पीड़ा की प्रमाणिक अभिव्यक्ति है। इस छोटी सी कविता में स्त्री जीवन के प्रति ऋतुराज जी की गहरी संवेदनशीलता अभिव्यक्त हुई है। देखिए उनकी क्या अभिव्यक्त, उन्होंने अपने अंदर की बातें क्या व्यक्त किया, मतलब व्यक्त नहीं कहना तो क्या व्यक्त किया है, आइए देखते हैं इसको। कन्यादान, ठीक है बेटा, तो कन्यादान में देखिए कितना प्रमाणिक था उसका दुख लड़की को दान देने, दान में देते वक्त जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। कवि कह रहे हैं माँ के लिए कि कितना प्रमाणिक था उसका दुख, मतलब उस माँ का दुख कितना रियलिटी, कितनी सच्चाई थी, कितना बड़ा दुख था कि लड़की को दान देते वक्त, जब वो अपनी बेटी को दान दे रही थी, तो ऐसा लग रहा था जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो। मतलब कि जो भी सारी जीवन में उसने सब कुछ जो भी कमाया हुआ हो, वह उसकी बेटी हो। इसीलिए वह अपनी बेटी के लिए सब कुछ न्यौछावर कर दे रही है, सारी शिक्षा बता रही है, सब कुछ। तो सब कुछ जैसे सीख दे रही हो, ऐसे। तो कहने का मतलब कि कितना प्रमाणिक था उसका दुख, कितना बड़ा उसका दुख था लड़की को दान देते वक्त। जैसे उस माँ की वह बेटी ही अंतिम पूंजी हो, अंतिम धन हो, वही सब कुछ हो। लड़की अभी सयानी नहीं थी, अभी इतनी भोली सरल थी। कहने का मतलब लड़की अभी सयानी नहीं थी। लड़की की उम्र शादी के वक्त तो हो गई थी बेटा। मतलब कहने का कि लड़की की शादी तो हो रही है, शादी जैसी हो गई है, लेकिन अभी वो इतनी समझदार नहीं हुई है, सयानी नहीं हुई है। अभी इतनी भोली सरल थी, उसने जीवन में अपने बहुत सारे भोले भाले रूप देखे हैं। मतलब उसने सुख को ही देखा है, दुख को टच नहीं किया है। अंदर से बहुत कोमल और बहुत सरल है वो, कि उसे सुख का आभास तो होता था, मतलब उसे सुख का आभास होता था। कहने का मतलब उसने अपने परिवार में माता पिता के बीच में केवल सुख ही सुख देखा है, लेकिन दुख वाचना नहीं आता था। लेकिन उसे सुख ही देखा है, लेकिन उसे दुख कुछ नहीं पता है कि दुख क्या होता है, दुख किसके साथ कैसे बांटा जाता है, दुख को कैसे संभाला जाता है। अभी वो लड़की यह नहीं देख पाई थी। पाठिका थी वह दुधले प्रकाश की। कभी अपने को रख के जिस प्रकार से बोला जाता है, पढ़ने वाले को पाठिका बोलते हैं, पाठक और पाठिका। स्त्री थी इसलिए पाठिका कहा गया है। तो पाठिका थी वह दुधले प्रकाश, यानी उसने अपने जीवन में कुछ प्रकाश जो होते थे, यानी दुधले प्रकाश, बस उन्हीं के जीवन को उसने पढ़ा है, देखा है, यानी सुख को ही अभी तक उसने देखा है, सारी सच्चाई अभी वो सब कुछ नहीं जानती। वह कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की, यानी कुछ तुक और कुछ लय, तुक और लयबद्ध क्या होता है बेटा, जैसे राइम्स आप पढ़ते हैं, जाना, खाना, पाना, पीना, का, छीना, जाना, गाना, तो एक जैसे शब्द जो आते हैं उसी को तुकबंदी कहते हैं, और वो लयबद्ध चलती है। तो उसने बस अपने जीवन में कुछ ही बातों को देखा है, कुछ ही बातों को, जैसे सुख की टाइप, सुख जैसा चीज़ें केवल देखा है, कुछ धुंधले प्रकाश की जो कि सुख में आते हैं उन्हीं को देखा है, और तुकबद्ध लयबद्ध जैसे जीवन जिया है उसने। इतना अभी वो बहुत कुछ नहीं जानती है। देखिए, माँ ने कहा पानी में झाँक कर, माँ ने कहा, किससे कहा? अपनी बेटी से। बेटी से कहा कि पानी में झाँक कर अपने चेहरे पर मत रीझना, यानी हे बिटिया रानी, तुम पानी में मत देखना, पानी में कभी भी झाँक के देख के अपने चेहरे पर खुश मत होना। रीझना मतलब खुश होना, प्रसन्न होना, यानी पानी में देखकर अपने चेहरे को कभी भी तुम खुश मत होना।
हमेशा ये मत सोचना कि तुम्हारी ये जो सुंदरता है ये केवल सुंदरता के लिए ही है। कभी भी अपने चेहरे पे गर्व या गुमान मत करना। आग रोटियाँ सेकने के लिए है, जलने के लिए नहीं। हे बेटी, कभी भी दुखों से डर डरना मत, दुखों से लड़ना। मैं जानती हूँ तुम्हें जीवन भर सुख मिला है, इसीलिए कभी भी आग को केवल रोटियाँ सेकने के लिए प्रयोग करना, मतलब यूज करना। रोटियाँ, आग जो है वो रोटी बनाने के लिए है, न कि जलने के लिए। इसीलिए अपने आप को कभी भी आग से मत जलाना बेटी, हमेशा रोटी ही उस आग से पकाना। कहने का मतलब कि जो तुमने सुख देखा है वहाँ अगर दुख मिलेगा तो ऐसा नहीं कि दुख के लिए तुम अपने शरीर को कष्ट में डाल दो, ठीक है। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रम की तरह बंधन है स्त्री जीवन के। हे बेटी, तुम ये मत कभी सोचना कि मैंने तो बहुत अच्छे अच्छे वस्त्र पहने हैं, बहुत अच्छे अच्छे आभूषण यानी गहना पहने हैं। ये तो केवल एक शब्द रूपी भ्रम है कि उसका तो बहुत अच्छा आभूषण, उसका तो बहुत अच्छा वस्त्र है। ये केवल बंधन एक तरह से अच्छे वस्त्र और अच्छे आभूषण एक स्त्री को बांधते हैं, स्त्री को उनके जीवन को बांध देते हैं कि अरे मेरा तो बहुत अच्छा है, मैं तो कुछ नहीं करूँगी, मैं तो ऐसे रहूँगी वैसे रहूँगी। तो कहने का मतलब कि ये शाब्दिक भ्रम है, इनके फेर में, इनके बंधन में तो कभी मत बंधना। माँ ने कहा लड़की होना पर लड़की जैसी दिखाई मत देना। यहाँ पे लड़की की कोमलता और उसकी मजबूती को दिखाया गया है। उसने कहा कि हे बेटी, तुम लड़की ही बन के रहना। यानी माँ ने कहा लड़की होना पर लड़की जैसा दिखाई मत देना। हे बेटी, तुम लड़की तो जरूर हो, लड़की ही बन के रहना, पर लड़की जैसी मत दिखाई देना। इसका मतलब क्या है कि तुम्हारे अंदर की जो कोमलता है, तुम्हारे अंदर की जो मुलायमता है, तुम जो कोमल जैसी पली बड़ी हो, उसको कभी भी किसी के सामने मत दिखाना। लड़की ही बन के रहना, लेकिन अपने अंदर एक मजबूती लेके रहना, संघर्ष से जीवन दुखों से लड़ने वाली क्षमता रखना। ऐसा नहीं कि अपनी कमजोरी सबको दिखा देना। तो यह इस कविता में बहुत ही हृदय स्पर्शी माँ सीख देती है बेटा अपनी बिटिया को कि किस तरीके से रहना, कैसे। तो बहुत ही अच्छी कविता है, इसे आप लोग अच्छे से पढ़िए, ठीक है बेटा। तो आपका यह चैप्टर यहीं पर कंप्लीट होता है। अच्छे से इसको वॉच कर लेना आप लोग। Okay, thank you.